हेलो गाइस, तो आज बना रहे हैं शाम की छोटी मोटी भूख के लिए कुछ चटपटा सा बना लेते हैं और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो हमारे घर पे ये पड़ी थी आलू की भुजिया और नींबू की भुजिया और कुछ फ्रूट्स पड़े थे, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। खाली बाउल लिया है मैंने, एक साइड में रख दिया इसे और अब ले लिए मैंने एक अनार, इसे छील लेते हैं और अब इसे एक बाउल के अंदर डाल लेते हैं। ये खाली बाउल लिया मैंने, इसके अंदर अनार को डाल लेते हैं। और अब ले लेती हूँ मैं एप्पल। मैं आधा एप्पल ले रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। तो मैंने इसके कट करके इसे भी डाल दिया है। जो भी आपके पास घर पे फ्रूट पड़े हैं आप वो ले सकते हैं। मैं आधा खीरा ले रही हूँ, इसे भी कट कर लेते हैं और इसे भी इसके अंदर डाल लेते हैं। और मैंने इसका छिलका नहीं निकाला है, इसे इस तरह से ही ले लिया है। और अब मैंने मीडियम साइज़ के दो प्याज काट लिए हैं, आप इसकी मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है, बिल्कुल फ्रेश हरा धनिया। और अब ले रही हूँ मैं आलू भुजिया, इसको भी डाल लिया है। अब ये पैकेट खुला नहीं था, अभी इसको भी डाल देते हैं, ये देखिए। और अब ले रही हूँ मैं नींबू की भुजिया, तो ये देख सकते हैं आप। जो मेरे पास पैकेट पड़े थे आप मैंने वो ही ली, नमकीन ली है। आपके पास जैसे पैकेट पड़े हैं आप उसी तरह के नमकीन ले सकते हैं। तो मैंने ये दोनों तरह के नमकीन को मिक्स कर लेते हैं, इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से ठीक से मिक्स नहीं हुई है तो मैं इसे एक चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए, इसे इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। और अब इसके अंदर डालना है मेरे को थोड़ा सा नमक और नींबू, क्योंकि ये मेरे को थोड़ा चटपटा कम लग रहा था और इसमें नमक भी मुझे थोड़ा कम लग रहा था, तो इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा नींबू डाल लेते हैं। इससे बहुत ही चटपटा बन के तैयार होगा। आप चाहें तो इसमें जीरे का पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन मेरे को तीखा इतना ही चाहिए था तो इसीलिए मैंने तीखा नहीं डाला है। और अब डाल लेती हूँ मैं आधा नींबू। नींबू भी मैं आधा ही ले रही हूँ क्योंकि जो नमकीन थी मेरे पास वो नींबू वाली नमकीन थी, तो इसीलिए। और अब डाल लेते हैं करीब दो चुटकी नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार लें, आप चख के देख लें, अगर आपको नमक कम लग रहा है तो ले लें, अगर नहीं लग रहा है तो आप रहने दें। तो इसे मिक्स कर देते हैं एक बार और। और अब इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं किसी और बर्तन में। तो ये देखिए, इसे मिक्स कर दिया है मैंने अच्छे से। अब मैं एक छोटा बाउल ले लेती हूँ और इसके अंदर इसे मिक्स कर ट्रांसफ़र कर देती हूँ। सॉरी गाइस, तो एक ये छोटा बाउल लिया है मैंने और अब इसके अंदर इसे डाल देते हैं। आप इसे चाहे तो चाय के साथ ले सकते हैं, शाम को छोटी मोटी भूख लगे उस तब खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी है, सभी को पसंद आएगा, बच्चों को, बूढ़ों को, सबको पसंद आएगा। तो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू रेसिपी के साथ।